दोस्तों, आप सबका स्वागत है Ayurvedic Tippani चैनल पर। अगर आप पहली बार हमारा वीडियो देख रहे हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब बटन दबाइए और नोटिफिकेशंस भी ऑन कर ले ताकि आपको हमारे चैनल के सारे अपडेट्स मिलते रहे। चलो वीडियो शुरू करते हैं। हमारे शरीर का दो तिहाई भाग पानी है। हमारे शरीर के सारे अंग और कोशिकाओं की बात करें तो पानी हमारे शरीर का सत्तर प्रतिशत हिस्सा है। फिर भी हम पानी को साधारण समझते हैं, उसे इतनी महत्वता नहीं देते। हम कभी भी, कितना भी और कैसे भी पानी पी लेते हैं जो कि गलत है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे पानी कितना पीना चाहिए और पानी पीने का सही तरीका क्या है और सही तरीके से पानी पीने पे हम किन किन नुकसानों से बच सकते हैं। हमारे शरीर के काम करने के तरीकों को देखें तो दो चीज़ें सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं, सांसें लेना और खाना पीना। जब हम सांसें लेते हैं तो ऑक्सीजन हमारे खून में मिलकर शरीर के सारे अंगों तक सप्लाई होता है, जिससे सारे अंग अपना काम सही से कर पाते हैं। और जो हम खान पान करते हैं, हमारा शरीर उसमें से ज़रूरी तत्व निचोड़ लेता है, जो कि हमारे शरीर के लिए ज़रूरी है। सांसें लेना और खाना पीना हमारे शरीर को ऊर्जा बनाने में मदद करते हैं, लेकिन ऊर्जा बनाने में हमारा शरीर ऊर्जा के साथ ही कुछ वेस्ट बाय प्रोडक्ट्स भी बनाता है, जो कि मल, पेशाब और पसीने के ज़रिए हमारे शरीर से बाहर कर दिए जाते हैं। हमारे शरीर को सांसें लेने और खाने पीने की प्रणाली में कम से कम दो ढाई लीटर पानी लग जाता है। ये हमें दर्शाता है कि हमारे शरीर को एवरेज दर पे ढाई से तीन लीटर पानी पीना चाहिए, जो कि आठ से बारह ग्लास के बराबर होता है। वैसे तो पानी की मात्रा हर इंसान के लिए अलग होती है। ये इंसान के काम पर, वो जहाँ रहता है वहाँ के मौसम पर निर्भर करता है, लेकिन ढाई से तीन लीटर पानी एक सामान्य व्यक्ति को पीना ही चाहिए। जो व्यक्ति दिन में एक्सरसाइज करता हो या ऐसी कोई एक्टिविटी करता हो जिससे काफ़ी पसीना आता है, तो उसे और अधिक पानी पीना चाहिए। अब जब मैंने अधिक कहा तो इसका मतलब ये नहीं कि आप बिना कोई लिमिट पानी पीते ही रहे। किसी भी चीज़ की अति भी हानिकारक है। हमें पानी की मात्रा को ज़्यादा से ज़्यादा चार साढ़े चार लीटर तक ही रखना चाहिए। अब आपको पता चल गया कि कितना पानी पीना आपके लिए सही है। अब हम बात करेंगे कि पानी कैसे पीना चाहिए और कब पीना चाहिए। पानी हमेशा बैठ के पीना चाहिए। अगर हम खड़े रह के पानी पीते हैं तो पानी सीधा हमारे पेट में पहुंच जाता है और पेट की दीवारों पर ज़्यादा प्रेशर पड़ता है। इसी की वजह से पेट के आसपास वाले हिस्से को नुकसान पहुंचता है। पानी के तुरंत पेट में पहुंचने से उसकी प्रोसेसिंग बहुत जल्द शुरू हो जाती है और हमारा शरीर पानी में से पोषक तत्व एब्जॉर्ब नहीं कर पाता और एक साथ इतने फास्ट प्रोसेसिंग में किडनी पूरे पानी को फिल्टर नहीं कर पाती और हमें किडनी के रोग होने की संभावना बढ़ जाती है। जब हम पानी खड़े होकर पीते हैं तब हम पानी भी काफ़ी जल्दबाजी में पीते हैं और उस दौरान हम सांस को रोक लेते हैं, जिसकी वजह से हम अपने शरीर में ऑक्सीजन की कमी ले आते हैं। हम अगर इसी तरीके से बार-बार पानी पिएं तो हमें फेफड़ों और हृदय के रोग होने के चांसेस बढ़ जाते हैं।
हमें पानी हमेशा बैठ के और धीरे धीरे ही पीना चाहिए। इससे पानी की प्रोसेसिंग पूरी तरह होती है और हमें ऐसे रोग नहीं होते। हम जब पानी धीरे धीरे पीते हैं तो घूट घूट के साथ हमारे मुंह में जो सलाइवा होता है वो पानी में मिलके हमारे पेट तक पहुंचता है और हमारे पाचन प्रणाली में मदद करता है। हमारे शरीर के भीतर का तापमान हल्का गर्म होता है, इसी कारण हमें ज़्यादा ठंडा या ज़्यादा गर्म पानी नहीं पीना चाहिए। हमें हल्का गर्म यानी निवाया पानी ही पीना चाहिए। इसी के साथ ही हमें दिन के दौरान ज़्यादा पानी पीना चाहिए और रात के समय कम से कम पानी पीना चाहिए, क्योंकि रात के समय हमारा शरीर एक्टिव नहीं रहता और जो पानी हम पीते हैं उससे हमारा शरीर सही तरीके से इस्तेमाल नहीं करता। अगर आप उठते ही एक से दो गिलास पानी पीते हैं तो इससे आपके स्वास्थ्य पर काफ़ी अच्छा असर पड़ेगा। पूरे दिन में हमें पानी का नियम अनुसार सेवन करना चाहिए। हमें एक साथ ना ही ज़्यादा पानी पीना चाहिए, ना ही हमें दो बार पानी पीने के समय में बहुत बड़ा अंतर रखना चाहिए। खाना खाने के पहले और खाना खाने के बाद कम से कम 45 मिनट का अंतर रखना चाहिए, क्योंकि पानी पीने से हमारे पाचन करने वाले पेट के रसायन और एसिड नॉर्मलाइज हो जाते हैं और सही से पाचन नहीं कर पाते। फलों के साथ कभी भी तुरंत पानी नहीं पीना चाहिए, इससे हमारी पाचन प्रणाली धीमी हो जाती है। गर्म सूप, कॉफ़ी, चाय पीने के तुरंत बाद पानी नहीं पीना चाहिए, इससे हमारे दांतों और मसूड़ों पर काफ़ी प्रभाव पड़ता है। हमें जब पसीना आ रहा हो, जैसे अगर हम दौड़ के आए हो या एक्सरसाइज करके आए हो, तो हमें पानी नहीं पीना चाहिए। आज की वीडियो में जो हमने छोटे छोटे टिप्स दिए उससे हमारे शरीर को बहुत फ़ायदा होगा। रिसर्चर्स कहते हैं कि हम अगर 21 दिन तक कुछ लगातार करें तो वो हमारी आदत बन जाती है। तो उम्मीद है कि आप आज के वीडियो के टिप्स को अपनी आदत बनाएंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।